नमस्का दोस्तों आदरी एक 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 जी जी डॉक्टर मन्मोहन सिंग जी हम सब की प्रेज़ना श्रिमति सोनिया गांदी जी और कॉंग्रेस आदरी राहुल गांदी जी उनके साथ श्रिपीछ दंबरम जी राजी गौडा जी वो सब आज की रहासिक मौके पर मंच पर हैं भारतिय राश्रिय कांग्रेस के प्रांगन में हम एक पर फिर कॉंग्रेस अज़क श्री राहुल गांदी फूर प्रदान मंत्री हमारे नेता दॉक्टर मन्मन सिंग जी आदर्णिय पीछरम दंबरम सहाब आदर्णिय श्री एक एंचनी जी श्री केसी विनुगोपाल जी और राजी बाउडा जी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं, आज का दिन कई मायनों में एतिहासिक है, दोस्तों आज आप सब कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा जारी किये जा रहे दोहजार उन्निस के चुनाव के मेनिफेस्टों के साक्षी बन जाएंगे, जो एक उजवल भारत के भविश्य की बुनियाद रखेगी, जो एक विक्सित भारत के भविश्य की बुनियाद होगी, और जो भारत को दुनिया की सबसे अगली पंक्ती में ले जाकर खड़ा कर देगी, हमारा घोशना पत्र, कॉंग्रेस अध्यक शिरी राहूल गांधी जी, आदर्णिय सोनिया गांधी जी, डॉक्टर मनमोहन सिंग जी, उनके मारक दर्शन से, पीची दम्रम जी, राजीव गौडा जी और अनेको अनेको हजारों हजारों लाखों कॉंग्रेस जनों और आम जन मानश की सहमती और उनके विचारों से बनाया गया है, हमें विश्वास है कॉंग्रेस के वादे वच्छनों की तरह होते हैं और आज कॉंग्रेस का ये गोशना पत्र एक नए इतिहास का एक नए भारत का एक उजवल भारत का एक शक्तिशाली भारत का निर्मान करेगा मैं बगेर किसी विलंब के शिरी राजीव गावडा जी से अनुरोध करूंगा जिनोंने कन्वीनर के तौर पर घोशना पत्र के गठन में एक रचनात्मक भूमी का निभाई है कि वो इस घोशना पत्र को बनाने की प्रक्रिया और लाखों लोगों से करोडों लोगों से जो समर्थन लिया है उसके बारे में आपसे व्याख्या और चर्चा करेंगे राजीव जी राजीश से ठक्र प्रिया हूं जी रुम जी तौर्चा को बनानेर लोगों लोगों जी इस स्अ अखरोगे बहुआ ए टो रवांपरे मानिफेट कर देजिए। का एक तंप पर सुमर्ण विंफरिए टॉएम ça जरुए टॉरा सबस्केट कर रूपत वानिट करव बार कर्स्वेम करेंक यंडिस कुछिवा टीर हैाओ और हाओ, यंद में जरुगफ सो म्यानिझा टॉड़ नौन तो तो कि आए विसाट इन रूम कर वे इन रहु दो प्रेश लाव रहा भी ए रहा हूने अगराइब कर भी बानिफेस्टार शेख़ यह बता हैं से फंट्टेजीद कोमीटे बंचे केने बंपी रेवट केast लिए हुटू ओंची लिए हुशिएू केसे इसाथ तूर है? पूले ङवड़ने कोश्तिति अप् deixarे में हैं Together, we managed to cover. Our outreach covered 24 states, three Union territories and more than 60 locations. We also organized one Manifesto Consultation in Dubai to reach out to the NRI community and NRIs from 12 different countries participated and shared their views and concerns. We also opened up the Manifesto Process online. लिदे एक वादाट, लिदेटर एक फट्टाप नंबर, लिदेधर एक वे लिए, और रसकार दोचेंगा की। प्रव़ आपक्रव साथ, एंपॉटीर नहीं राच्टाइ़, सुत्व में हो अवर वार्व चिस्तमाने थानार अप्रवा, एंपना प्रवा, अवर प्राच्टाइब एम था अच्टार्व टोप्साएंट ओ्रूप्र, लिट रिए स्प्राइ़ प्रेश बिजिए पलिफने ही फिफटन में चुप्ति नोच दोर फिटन वीज प्टुट वीजेक शुटति एंप नुटति को लिफ एंपलत फीजेतों हम इंपू हैं ऩो आट एंपंपन टोर यह यह जाय शुट रख सेमति एंप्ति फिंप उन टुटति हैं करता है दो भी यह कि जहागा ने शिरिसली है और वेप्जास मनुटा घुट इन अर्व आर्श डिलिव और में इन इन नयूस को चाहँ आर राता है। प्रवीत करिसिए तेटरी एलभ एग करिएए आपरिए करिए ओटना यू प्रवी करिशा बीजिने। आप गुच बेस्टोर अपटिकिन आपने निया क्या। for governance in the months ahead. Thank you very much. Jai Hind. जो आज इस एतिहासिक समय पर अपना साथ जोडने हाथ जोडने आए हैं जनता की इस आवाज में हम उन सब का भी स्वागत करते हैं और अब मैं अनुरोद करूंगा उस शक्षियत को शिरिपीच यदंबरम पूरव वित्मंत्री जो मैनिफेस्टो कमेटी के चेर्मेन भी हैं कि वो आएंगे और इस जन आवाज घोशना पत्र के बारे में संशिप्त में अपनी बात कहेंगे आदरनी चेदंबरम साहब प्रश्चिप इस चेपनी खिप्ति खेफ्ति न आपिएघ मुझा इस जिट्षिर रहूल जी ने डिए वित इस जिए खिड्यकोंव स्थाय प्रशेट रहूल जी रहूल। जी रहूल। जी ने खिए प्रमर गोंग्रस प्रस्थान श्रीमती सौनियगंदी। कर दोद्टर मुझन संग्जी, श्री अंटनी जी, श्री वेनु अपल जी, श्री रंदीप सुर्जियवाला जी, जो भिफेसर रजीव गवदी, श्री अजोड़ सिर्जोग मेर्य जो में नवीजे। जो प्लेच अंटिया, The manifesto was made through a process which has been described by my colleague, Shri Rajiv Gowda The content of the manifesto in my view are the millions of voices that we heard during these consultations if there is a paragraph in the manifesto that paragraph was actually spoken or written by a citizen or a group of citizens in this country they spoke much more they wrote to us much more but we could not accommodate all those voices all those writings गितास्टेस इभ विए बिएक्यासिती युग निएक्टोग आजिस्ट्राइस का इलति एक इलेस्ट का इलेस्ट अजसे विएाने कांटेस्ट. which addresses the concerns of our farmers, youth, women, Dalits, minorities, industry, small and medium enterprises, those who are concerned with the state of our education, those who are concerned with the state of our health care, workers, workers in the unorganized sector, concerns about internal security, concerns about national security, foreign policy, the northeastern states, Jammu and Kashmir. There is so much, so much more could have been said, but I am sorry, given the limitations of the manifesto, we could only say so much. But I am sure when our party workers and our party leaders take the message forward across the length and breadth of this country, they will find resonance to what we have said. The idea is to set the narrative for 2019. I think the Congress President has already set the narrative. The BJP, which is our opposition, they may be the ruling party today, they may call us the opposition, but the BJP is our opposition. That party is trying to seize the narrative. That party is trying to take the narrative back to the old, what they tried five years ago, the narrative of polarization, divisiveness and hyper-nationalism. We have to bring the narrative to the real issues faced by the people. And the real issues are, as every survey, every research will tell us, the real issues are, number one is unemployment. Four crore, seventy lakh jobs were lost. Not the two crore jobs every year that the Prime Minister promised. Four crore, seventy lakh jobs were lost. The second issue is farmers' distress. Farmers' loan burden has increased year after year after year. And according to a Nabad report, the average Indian farmer has a loan burden of a lakh and four thousand rupees. One lakh, four thousand rupees. The third is women. And when we asked women in Mumbai, what is your prime concern? I thought they will say, price rise. But what they said was, our security. Women are afraid of their security, of their children's security, of the security of their homes. These are the top three issues. Unemployment, farmers' distress, and women's security. There are many other issues. The thread that binds all the sections of the manifesto is simply in two words. Wealth and welfare. The manifesto, when implemented by a Congress government, I assure you, we will create wealth, and we will guarantee welfare. The theme of the manifesto is, how do you merge, or how do you marry wealth and welfare? The goal of the manifesto is, to announce a plan to the people of India, where we will create wealth, and we will guarantee welfare. And that, I am sure, a Congress government under Shri Rahul Gandhi will do. Thank you. Thank you very much, Adaniya Chidamaram Ji. And now I want to be a mentor. We are all with the support of Rahul Ji and Shri Mati Sonia Gandhi. Anandabhi Ji के साथ, और इस देश का दस वरश तक नेत्रितव करते हुए, देश में गरीबी पर प्रहार किया, और देश की व्यवस्था को बदला. आदरनी डॉक्टर मनमोहन सिंग जी. कॐस्वे कि एंपे कुछ तरावाल खाडिजी, principe प्रेस्ट्रिब सुरिर्ग कimientoमेग्न हमे एंपलिग। Shri Mati Sonia Gandhi Ji, Chidhamran Ji, Anthony Ji, Benungupal Ji, members of the Working Committee and all the other distinguished persons present here. Today is a unique date in the history of the Congress Party. जो एकार खाता है लिए अखरीज़ अबस्ट में भुकमट श्विच तर्टी अथियू इंड प्डिय अट्थिवेशीन अट्रिक्यूप कि एस्था अग्यून अजयन खाफ निएन लाग। ऑट्था इंटिः अभ। ऑट्था साथ निए। ऑट्विटिस जिप कि नुटिए्यून औरश इंड ध्यून में it will be debated all over the country, so that the aspirations of the people of India, the vision of the Congress Party and its Congress President can be a subject matter of widespread debate and understanding in various parts of our country. The purpose of the manifesto is to spell out the vision of the Congress Party to move forward at a faster speed than ever before, to move towards an inclusive, forward-looking economy and policy. And we all would like India to be a prosperous country, a country where prosperity and productivity go together. And for that matter, the manifesto points its perspective with regard to what will happen to the country's economy and it will be a strong, purposeful, modern market economy with savings rate target being fixed at 40% of our GDP, investment rate being fixed at 35% of GDP. So that there should be all-round understanding that meaningful problems of poverty, ignorance and disease that still afflict millions of our people can be solved only in the framework of a rapidly expanding economy. And this manifesto spells out that vision of a rapidly expanding economy. It also spells out what we would plan to do, how to get rid of chronic poverty, ignorance and disease which still afflict millions and millions of our people. We have made, in the 10 years of the UPA, a very impressive progress. 140 million people were brought out of the poverty line. We must better that record and we must make sure that in the year 2030, we would have got rid of poverty from this land of ours. Therefore, the program that is mentioned, outlined in this manifesto is worthy of all-round dialogue, discussion, the young people, the backward classes, the deprived classes, Daleks and minorities. All sections of society have been taken care of. But it is the duty of the congress workers to carry the message of the manifesto to the people at large. And that's the purpose of releasing this manifesto today. So that we go ahead telling people what has been missing in the last five years of the BJP rule, how unemployment has increased, how farmers' distress has increased, how foreign policy is in a mess, and how we can, working together, move forward in a new direction which spells out the vision of the congress party. I, therefore, commend this document to all our sections of the community, all sections of our country, so that their aspirations, their vision can get a mechanism to bring together all sections of our society on a new platform of inclusive growth which will get rid of poverty in a definite period of time. Thank you very much. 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 Yea, Congress, adhiakshi and all our shareholders are here. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you once again. I have a huge commitment to mass progress on this with some of the, and thank you. Thank you very much. Thank you very much. सुन्या गांधी जी, मन्मोहन सिंग जी, आंटिनी जी, पीचितंबरम जी, गाउड़ा जी, वेनुगो पाल जी, जी, खाहिए सह्ट के सरी डिर्मांधा kr cloud забуд। हे लुट करोजबे। की जो से reactsा हैं। ए जी, all my Congress colleagues, General Secretaries, Brothers and Sisters, Friends from the media, I would like to welcome all of you here today. We are releasing this manifesto, and it is a massive step for the Congress Party. when we started this process about a year back just when we started this process about a year back I spoke to Mr. Chitambaram, Mr. Gowda and I gave them two instructions I said this is not to be a manifesto made in closed rooms I understand that the Congress party has a lot of expertise but this manifesto should reflect the wishes of the people of India that is the first point and the second point I said was whatever is going to be in this manifesto has to be truthful I do not want a single thing in this manifesto that is a lie because we have been hearing large numbers of lies spoken every day by our Prime Minister so I am happy to say that after over a year of work they have delivered on both those promises they have delivered the voice of the people and I know that because the moment we speak about things that are in the manifesto there is an immediate resonance from the people so when we talk about it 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 we get a response from the people so this is a good way our manifesto committee has worked on the manifesto committee so I want to thank Mr. Chitambaram, Mr. Gowda and our other team I want to thank Mr. Chitambaram, Mr. Chitambaram, Mr. Chitambaram तो उनका भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ और Sonia जी ने भी अपने विचार Manifesto पे हमें दिये तो सबका मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ दिखिए Manifesto में पांच बड़े आइडिया हैं हमारा हाथ का सिम्बल है और पांच हमारे main themes है सबसे पहला थीम नियाय का थीम प्रधान मंत्री ने कहा कि 15 लाक रुपए हर बैंक अकाउंट में डालेंगे और वो जूट था पूरा देश जानता है कि वो जूट था हमने उनकी बात पकड़ी और मैंने मैनिफेस्टो कमेटी से पूछा और कहा कि सच्चाई निकालके हमें दीजिए हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में सच मुच हिंदुस्तान की सरकार कितना पैसा डाल सकती है और एक नंबर दिया उन्होंने मुझे 72,000 रुपए हर साब गरीबी परवार 72,000 और यह कॉंग्रेस पार्टी की पहली गैरंटी है कि हिंदुस्तान के 20 प्रतिशत सबसे गरीब परिवारों को हर महीने उनके बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार डाइरेक्ट पैसा डाले गी एक साल में 72,000 पांच साल में 3,60,000 इससे दो काम होंगे पहला काम गरीबों के जेब में पैसा जाएगा किसानों के जेब में डाइरेक्ट पैसा जाएगा पहली बार और दूसरा काम जो नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी करके GST करके हिंदुस्तान की अर्ध्विवस्ता की धजयां उड़ा दी है जैम कर दी पूरी अर्ध्विवस्ता को वो अर्ध्विवस्ता एक बार फिर जंप स्टार्ट होके चालू हो जाएगी तो यह हमारा पहला कदम नियाय का कदम दूसरा चितामरम जी ने कहा सबसे बड़े दो मुद्दे हैं रोजगार और किसान देश में युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है नरेंद्र मोदी ने दो करोड की बात की जूट मैंने इस मामले में भी मैनेफेस्टो कमिटी से कहा मुझे आप सच्चाई बताईए सच्चाई किया है दो करोड नहीं किये जा सकते तो आप मुझे बताईए सच्चाई किया है मैं सच्चाई बोलना चाहता हूँ और सच्चाई बड़ी क्लियर है 22,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 ग्राम पंचायतों में रोजगार दे दी कि एंटरप्रनर्स के लिए आज अगर आप एंटरप्रनर्शिप करना चाहते हैं मेक इंडिया की दुनिया में आप बिजनस खोलना चाहते हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट से आपको पर्मिशन लेनी पड़ती है रिश्वत देनी पड़ती है हमने एक बहुत इनोवेटिव आइडिया निकाला है तीन साल के लिए हिंडुस्तान के युवाओं को बिजनस खोलने के लिए कोई पर्मिशन की जरुए किसी से कोई पर्मिशन लेनी की जरुए ने आप जाईए एकदम बिजनस खोलिए जो बिजनस आप करना पर्मिशन के कोई जरुरूरत है तेन साल के यह और जाल जाई पर्मिशन की जरुए कि उल्यूर्एute पड़ताय। प्रदान मंतरी ने मनरेगा के बारे में बोला भूगस कीम है बेकार स्कीम मजाक ऊड़ाया आज पूरा देश जानता है कि मनरेगा ने हिंदूस्तान की करना चाहते हैं 100 से अब हम 150 दिन गैरंटी करना चाहते हैं किसान की बात आप लोग जानते हैं मध्यप्रदेश, 36 गर, राजिस्तान, पंजाब, करनाटक में कॉंगर्स पार्टी ने कर्जामाफ किया दस दिन के अंदर कहा था हम दस दिन में कर देंगे दो दिन के अंदर कर दिया तो हमारी आप intention अच्छी तरह समझ सकते हों तो किसानों के लिए हमने दो चीजें बड़ी चीजें सोची हैं एक कि एक separate किसान बजट होना चाहिए जैसे railway budget होता था किसानों का एक separate budget होना चाहिए हिंदुस्तान के किसान को मालम होना चाहिए कि उसको कितना पैसा दिया जा रहा है उसकी MSP कितनी बढ़ाई जाएगी सब उसके सामने होना चाहिए दूद का दूद पानी का पानी होना चाहिए तो यह हमारा पहला step और दूसरा एतिहासिक step historical step देखिए करोड़ पती बैंक लोन लेते हैं आपने देखा अने लंबानी जैसे लोग मेहुल चौक्सी जैसे लोग नीरव मोधी जैसे लोग चोरी करके बैंक का पैसा लेकर भाग जाते हैं मगर जो हमारे किसान हैं इमानदार लोग वो जब बैंक लोन लेते हैं अगर वो पैसा वापस नहीं दे पाते हैं तो उनको जेल में डाल दिया जाता है क्रिमिनल ओफेंस माना जाता है हमने निन्ने लिया है कि उसको अब हम क्रिमिनल ओफेंस ना माने अगर किसान करजा ना दे पाए तो वो क्रिमिनल ओफेंस ना हो वो सिविल ओफेंस हो तो ये भी एक बहुत एतिहासिक निन्ने है शिक्षा और स्वास्त हिंदुस्तान के बहुत जरूरी है। शिक्षा में हमने निन्ने लिया है कि GDP का 6 प्रतिशत पैसा, 6 प्रतिशत पैसा हिंदुस्तान के शिक्षा में दिया जाए। युनिवर्सिटीज, कॉलिजेज, आयाइटीज, आयाइएम हमारे जो बहतर सबसे टॉप कॉलिटी के इंस्ट्यूशन हैं हम उनको सब जगे सब लोगों के लिए एक्सेसिबल बनाना चाहते हैं तो एजुकेशन के लिए हमारा 6% बजट का तार्गिट है नरेंद्र मौदी की सरकार ने उसको रिडियूस किया है यूपीय के समय से रिडियूस किया है हेल्थ केर में सरकार एक स्कीम लाई है बेसिकली स्कीम का लक्ष हिंदुस्तान की जनता से पैसा लेकर 10-15 उद्योग पतियों को इंशॉरंस के माधियम से उनके जेव में पैसा डालना है तो हम इ हम सरकारी हस्पतालों को सरकारी पबलिक हेल्थ को मजबूत करने का काम करेंगे और हमारा फोकस होगा कि गरीब से गरीब व्यक्ति को हाई क्वालिटी हस्पाताल की एकसेस हो हाई क्वालिटी इलाज की एकसेस हो तो ये हमारे पांच focus areas होंगे National Security और Internal Security की की आप जानते हैं Congress Party का आपने record, आपको record मालूम है पिछले पांच सालों में BJP की सरकार ने देश को बाटने का काम किया है, नफरत फैलाने का काम किया है और उनका record आपको दिख रहा है, जमू कश्मीर में उनका record आपको दिख रहा है आतंग वाल्ट के जो casualties हैं वो बढ़ती जा रही है तो हम Congress Party देश को जोडने का काम करेगी देश को एक साथ लाने का काम करेगी और जो हमारा national और internal security है उस पे हमारा जबरदस फोकिस होगा आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद Thank you, जहन आदने कांग्रिस अधक्ष का बहुत बहुत शुक्रिया अवश्य ही हम निभाएंगे के वादे के साथ इस देश में एक निरनायक शुरुवात कांग्रिस का दोहजार उन्निस का घोशना पत्र करेगा हाला कि एक लंबी प्रिस कॉन्फरेंस और पत्रकार साथियों के जो बहुत देर से इंजार कर रहे हैं जवाब हम बाद में भी देंगे पर संशिप्ट में कुछ सवाल इस गोशना पत्र को लेकर और देश के लिए आगे के रास्ते को लेकर हम लेंगे कि रिपे अपना हाथ खड़ा करें तो बारी-बारी से फिर हम सवाल पूछ सकेंगे मिथिलेश जी रावल जी नमस्कार मिथिलेश हुमें इंडिया टेवी से आपसे सवाल है आप लोगों के बीच जा रहे हैं लगाता है विधान सवाचनाव उसमें भी आप गये आपको क्या लगता हवी राश्तवाद की बात की जा रहे हैं आप जो लोगों से बाचित कर रहे हैं उससे क्या लगता है कि क्या राश्तवाद की बात सुनेंगे लोग या आपकी बात सुनकर अगली सरकार सब कि सब पोलिंग यही दिखा रही है तीसरे बात जो economy बिलकुल बंद पड़ी हुई है jammed है और इस बात को सब लोग मानते हैं कि हिंदुस्तान की economy बिलकुल अटकी हुई है फसी हुई है तो उसको एक बार फिर चालू करना उसमें GST का भी मामला है उसमें न्याई योजना का मामला है तो ये तीन चार मुद्दे हैं और आखरी भरष्टचार राफाइल और नरेंद्र मोदी जी के जो continuous non-stop जूट जूटे बाइदे विकरांत प्रॉम आज तक राहु जी मैं आज तक से कुमार विकरांत सिंग आपसे सवाल ये है कि क्या हम लोग कॉंग्रेस पार्टी के अगले प्रधानमंत्री पत के उमीदवार से बात कर रहे हैं और सवाल ये है कि क्या मनरेगा 15 साल हो गए उस योजना को वो कहां तक पहुंची है आपके हिसाब से और नई नया योजना और मनरेगा दोनों कितने बड़े गेम चेंजर साबित होंगे क्या हम नए परधानमंत्री से बात कर रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी के उमीदवार के तौर पर यह यह देश देश के उपर है मेरे उपर थोड़ी है मैं तो अपना काम करता हूँ यह सवाल तो आपको देश की जनता से पूछना पड़ेगा जहां तक मनरेगा की बात है मनरेगा ने 2009 में हिंदुस्तान की जो dramatic growth थी उसमें मदद की थी आप किसी भी economist से पूछे हैं आप किसी भी economist से पूछे तो आपको बताएंगे कि जो पैसा directly rural areas में गया था उससे economy fire हुई थी start हुई थी वो ही logic नया योजना का है देखिए हिंदुस्तान में अभी economic emergency लगी हुई है नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी की गबबर सिंग टैक्स किया जोटे दुकानदारों पे small medium businesses पे वार किया तो economy बिलकुत फसी है और उसको jump start करने की जरुवत है शौक therapy की जरुवत है और इसलिए हम शौक therapy और direct पैसा हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों के जेब में डाल रहे हैं वो पैसा जैसे ही वो पैसा उनके जेब में जाएगा वो चीजें खरीदना शुरू करेंगे जैसे ही वो चीजें खरीदना शुरू करेंगे economy fire होगी start होगी और जो हमारे UPA के समय growth के levels थे वो ही फिर से हो जाएंगे क्या माइक पीछे देंगे अरुन सिंग अरुन सिंग अरुन सिंग प्रॉम आईवीन सेवन राहूल जी मैं अरुन सिंग हूँ न्यूस देटीन इंडिया से 2019 के चुनाओं के लिए narrative जो set होना है क्या वो आप जो ये narrative set करना चाहते हैं कितान नौजवान गरीब गुर्बों की बात है या फिर वो narrative जिसकी संभावना दिखती मैं आपको एक बयान बता रहा हूँ परदान मंतरी ने कुछ दिन पहले अभी रैली में कहा कि राहूल गाधी और उनकी Congress Party ने आपकी पार्टी का नाम लिया उन्होंने हिंदूओं को आतंक से जोड़ दिया अपमानित किया और इसलिए वो एक majority seat छोड़के minority seat से लणने जा रहे है वाइनार्ट देखिए narrative सेट हो गिया है narrative न्याय है narrative है कि अगर नरेंद्र मोदी अने लंबानी को 30,000 करोर रुपे दे सकता है जेव में पॉकेट में डाइरेक्ट तो Congress Party 20% गरीब लोगों को पैसा दे सकती है narrative सेट है 72,000 गरीबों परवार 72,000 यह narrative है अब इसका शॉक एफेक्ट लगा जैसे धवाका बोलता है न फटता है तो नरेंद्र मोदी जी को शॉक एफेक्ट लगा और नरेंद्र मोदी एक के बाद एक किसी ना किसी चीज के पीछे छुप रहे है मगर देश का प्रधान मंत्री देश की सचाई से नहीं छुप सकता है देश की सचाई है कि देश में बेरोजगारी है देश की सचाई है कि देश का किसान देश का किसान तड़फ रहा है जी नहीं पा रहा है और ये नारेटिव है देश में लेट्स गो अन्दा राइट साइड आदीश रावल प्रॉम एबीपी और वहिया देखिए एक बात है चोकिदार छुप सकता है मगर भाग नहीं सकता है भाग नहीं सकता है क्योंकि हिंदुस्तान की सच्चाई सामने है देश के सामने नोट बंदी की गपर सिंग टैक्स दिया किसी भी छोटे दुकानदार से पूछ लीजिए किसी भी मिडल साइज स्मॉल बिजनस वाले से पूछ लीजिए आपको बताएगा हमसे पैसा चीना आने लंबानी को दिया है सिंपल सी बात तो ये नारेटिव है आदीश रावल on the right side रावल जी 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 एस्ट रावल जी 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 एस्टी को लेकर काफी नुकसान छोटे बिजनसमें को हुआ है उसके लिए आपके पिटारे में क्या है आप कैसे जी एस्टी को में रिफॉम लाएंगे हमने कहा है कि गबर सिंग टैक्स को हम जी एस्टी में बदलेंगे पाँच अलग-अलग तैक्स है अलग-अलग फोन बढ़ने पड़ते है रिश्वत देनी पड़ती है हम एक सिंपल टैक्स देंगे कम से कम टैक्स होगा सरल सिंपल टैक्स होगा यह काम Congress Party ने Manifesto में लखा है, यह भी हम डिलिवर करके दे देगे। सुप्रिया भार्दवाज प्रॉम TV9 I am coming to you, I am coming to you, I am coming to you मेरा सवाल है न्याई योजना को लिकर न्याई योजना आप लेके आए हैं बहुत गेम चेंजर है लेकिन बीजेपी जो है और साथ में कुछ एक्सपर्ट हैं, वो कह रहे हैं कि यह doable नहीं है, कैसे करके दिखाएंगे, थोड़ा clarity अगर इस पर आप देते हैं बीजेपी ने कहा था कि किसान का करजा माफ करना doable नहीं है बीजेपी ने कहा था मनरेगा doable नहीं है मैं मानता हूँ कि यह बीजेपी से doable नहीं है, मगर कॉंग्रेस से यह doable है कॉंग्रेस करेगी, और देखिए, देखिए, हमने मध्यप्रदेश चत्रिजगार राजिस्तान में कहा था दस दिन के अंदर करजा माफ हो जाएगा प्रदान मंत्री ने कहा, जूट है, दो दिन में हमने कर दिया आप हम पर भरोस्ता कीजिए, मैं जूटे वाइदे नहीं करता हूँ मैं पंद्रा लाग नहीं बोलूँगा, मकर 72,000 साल के मैं बोलूँगा तीन लाग, साथ हजार, पंच साल के मैं बोलूँगा, ये सच्चा ही है, हम करके दे दे देगा Sanjeev from BTI Rahulji others also Sir, I'll announce after this Rahulji, BJP is trying to steal the narrative away from the real issues and you're trying to bring them back you know, so in your manifesto, how do you how would you overcome the challenge of reaching out to far-flung areas and the common man at the grassroots level well, our flagship idea Niai reaches out to every single poor person in this country 25 crore people are going to be directly impacted by our flagship idea the ideas that I have mentioned education, healthcare and our job strategy is going to reach out to millions and millions of people in this country so it is a very inclusive manifesto and frankly, it is a manifesto that has come to us from the people we have asked the people, they have told us what they want, we have put it manifesto में आपकी मन की बात है हमारी मन की बात नहीं है, आपकी मन की बात है आप किसी, आप पूर प्रधान मंत्री जी, आदनी सोनिया जी दोनों मंच पर हैं और कॉंग्रेस अध्यक्ष ने और चिदम्रम जी भी जिनोंने गोशना पत्र बनाया है कोई पत्रकार साथी अगर उनसे भी सवाल पूछना चाहे तो स्वागत है संजे मिश्रा फ्रम जागरन मैं संजे मिश्रा दैनी जागरन से हूँ मेरा सवाल आप से है आपने गोशना पत्र में बहुत लंबे वाइदे किये हैं और बहुत गंबीर वाइदे किये हैं पर चुनावी बहस गंबीर दिशा में नहीं है चुनावी बहस विभाजनकारी और रास्टवाद के मुद्दे पर जा रही है ऐसे में जनता के जो मसले हैं उसको आप चुनावी बहस का हिस्सा कैसे बना पाएंगे जबकि आप नारेटिव जो है वो विपक्ष कही ना कही नारेटिव देने में कमजोर दिख रहा नहीं मैंने अभी बताया कि नारेटिव देश में रोजगार का है किसानों का है और न्याई योजना का है बीजेपी नारेटिव को शिफ्ट करना चाहती है मगर नारेटिव शिफ्ट नहीं हो सकता है क्योंकि देश की सच्चाई बेरोजगारी है यह देश की सच्चाई किसानों की बुरी हालत है। यह दोतलता देश किसानों की बुरी है। that they are not being included in the decisions of this country. So I want you to send a message to South India that we are with you and I am standing with you. That is why I am standing from Kerala. Now, what was the second part of your question? I don't know where you are getting this information from. Last I saw we have an alliance in Bihar, we have an alliance in Jharkand, we have an alliance in Tamil Nadu, we have an alliance in Maharashtra. so I don't know where you are getting which newspapers you are reading. But as far as I can see, we have alliances across the country. Baba from NDTV, can you please pass on the mic? Baba, Baba! Ashish? राहुल जी मेरा आपसे ये सवाल है कि आजी अख़वार ने लिखा है कि कल जो प्रधान मंत्री का भासन था तो एक वर्ड जो है बार बार उनके भासन में आया हिंदू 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 इसको कैसे काउंटर करेंगे आप हिंदू और रास्टवाद को देखिए सब लोग हिंदू हैं सब लोग हिंदू हैं मगर देश में रोजगार की जरूरत है देश में किसानों की मदद करने की जरूरत है देश में नयाई की जरूरत है महिलाओं की देखबाल करने की जरूरत है महिलाओं को रेजरवेशन देने की जरूरत है नरेंद्र मोदी जी छुप रहे हैं नरेंद्र मोदी जी डरे हुए हैं नरेंद्र मोदी जी सच्चा जो डिबेट है वो नहीं करना चाहते मैंने आपसे बोला है और मैं फिर से दोरा रहा हूँ ब्रश्टा चार पे मेरे से आके डिबेट करें National Security पे मेर से आकर डिबेट करें आई, चैलंज देता हूं नरेंद्र मोदी जी को National Security पे मुझसे डिबेट करके दें Foreign Policy पे मुझसे डिबेट करके दिखाएं Corruption पे, ब्रश्टा चार पे डिबेट करें मैं आपसे पूछता हूँ, प्रधान मंत्री आपके साथ ऐसे क्यों नहीं बात करते हैं, आपके साथ क्यों नहीं बात करते हैं, आपसे डरते क्यों हैं, आप ये प्रधान मंत्री से क्यों नहीं पूछते हो, आप ये प्रधान मंत्री से क्यों नहीं पूछते हो, कि आप प्र कोशिए उन से प्रधान मंत्री जी आप हिंदुस्तान की जंता से क्यू डरते हो हिंदुस्तान की प्रेस्ट से क्यू डरते हो नरें रभोड जी डर सकते हैं मगर जुनाओ मेल में हम उनको हराएंगे आप देखना Thank you वियून जी रिषोर्मा जी Can you pass on the same mic please resonates do you think that in post it is enough to propel congress back to power I'm absolutely sure that the issues in this election are unemployment and the state of farmers I am absolutely sure about that if you go out that's what the country is saying so I am absolutely certain that the issue in this election is Rojgarh and Kisan Bhrashtachar and Nia Yojna Ashish Singh Raul Ji, I am Ashish on ABP News I have two questions Pallavi Ji who was asked is related to that I think we need to proceed with other programs Sir, in Delhi are you doing alliance in Delhi or not? You have written in some state that you have written in alliances that you have clear that the confusion there is no confusion on this the situation is actually very clear on this issue we have had we have constructed we have constructed alliances we have been open to construct alliances and we have done it across the country we are very flexible on that issue Sir, just the other question Thank you so much I think there will be a press conference at 4.15 again by Shri P. Chedambram and rest of the questions can be taken there I will be one time Congress Adhak Shri Rahul Gandhi Ji Shri Matis Sonia Gandhi Ji Dr. Manmohan Singh Ji Ji Shri P. Chedambram Ji Shri A.K. Anthony Ji Shri K.C. Venu Gopal Ji and our friends Gowda Ji I will be very much and thank you for I am a celebration of this Aisthi Haasik Bhoshna Puttr and I will be very grateful for this and to be very a celebration of this and I will be very I love you and I will see you that the people who are getting a celebration of this and I will be very very grateful for you आओगी यो जाओा हए ऐा गला कि अऑाक जाओपट. झाल झाल